नमस्कार स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर राधे राधे हर हर महादिव जै बचरंग बली की जै हो शनातन धर्म की जै हो साधू संतों की भरत मा की जै विश्च का कल्याण हो ये क्या चीज है देख लीजिए अच्छा तो आप पहचान गए आप बताइए ये क्या चीज है अरे ये तो सभी लोग जानते हैं कि ये गेंदा का फूल है गेंदा इंगलिस में क्या कहते हैं ये मुझे नहीं मालूम लेकिन ये बहुत ही आसानी से भारत वर्षनी बलकी वि और मंदिरों में इसका माला फूल 99 परसेंट यही चड़ता है पर्चित है ना कि ये गेंदा का फूल है लेकिन आप लोग एक चीज से नहीं पर्चित थे कि जहां ये पूजा, यग्व, हवन, साधी बिवा यानि मांगलिक कारेयों में ये अस्थानों की सोभा बढ़ाता है वहीं विश्चु का सबसे तेज तीन रोगों में ये काम करता है ये बहुत ही चमतकारी, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही पावर्फुल आउशदी है, पुश्प है अब मैं बताऊंगा कि ये कैसे काम करती है इसे गेंदा बोलते हैं और आप साध पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं बढ़ाम आपका स्वागत है सुनिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए, लाइक कर देजिए, शेयर कर देजिए चुकि हम वही उपाए, वही डोटके, वही चीज़ बताते हैं जो मैं स्वैम परिचित कर लेता हूँ, परियोग कर लेता हूँ वही आप लोगों को देता हूँ चुकि मैं चाहता हूँ कि आपका वक्त ना बरबाद हो, आपका समय ना बरबाद हो, इंटर्टेड्मेंट के लिए टाइम पास के लिए वीडियो मत देखें साथ ही तंत्र मंत्र यंद के नाम पे किसी को एक रुपए ना दें, न आप लुटें, कोई समस्या हो, समस्याओं के लिए हमारे चैनल की उपर, हमारे चैनल में आल लेडि बहुत सारी वीडियो पड़ी हूँ, जो परमारी हैं, अचूक हैं, सटीक हैं, वो आप देख सकते हैं, तो ये तीन रोगों में कैसे काम करती वो रोग कौन हैं, मित्रों, आप इसका पवधा हर जगा पा सकते हैं, किसी भी पूड़ मार्शी को, या शुकल पच्की पंचमी को, इस वरिच के पास जाना है, प्रणाम करना है, पीले चावल छिड़कना है, साम को, और बोलना है वरिच्छ राज, हे अमरित तुले आउसदी, हे मात तुले आउसदी, हे देव तुले आउसदी, मैं अपना नाम, पुत्र, अपनी मा का नाम, मैं आपको अपने साथ कल लेने आऊंगा, मेरे साचल कर मेरा समस्त कल्यान करना, इसके बाद अगले दिन जाकर, यानि पंच प्रण देना है साम को अगले दिन जाके इसको उल्टे हास से एक बार में उखाड़ने के बार इसकी जड़ को साथ पानी से धुल कर छोटे-छोटे-छोटे-छोटे टुपड़े करके एक डिब्बी में रख ले तब द्यान दीजिएगा काम की बार लीवर की समस्या बहुत जोडों पर चल नहीं है लीवर की समस्या बहुत जोडों पर चल नहीं जिनका लीवर खराब रहता अ प्रब्लम रहता है तो ये जो आप लेकर आए हैं जल sindट चोटी इस जल को आपको 21 कर थोड़ा सा घीध में पेश्ट करके परनी नाभी पर लगाना है रोज रात को ऐसा आप 40 दिन करेंगे लिवर आपका फैटी लिवर सही हो जाएगा दिक्कत दूर हो जाएगी जिन वेक्तिक को पायर्स की सिकायत हो वो इसमें जड़का एक टुकड़ा सुबह सुबह मिश्री के साथ या केले के अंदर रखके निगलना है चवाना नहीं है चनिक ब्राबट टुपड़ा लेना इसके जाएगा साथ दिन खाईए फिर बताईएगा कि परभू ने इन आउशदियों में कितने बड़े चमतकार भर रखे हैं कि तीसरा कि जिन लोगों को हमेशा माइग्रेन सरदर्द बना रहता सरदर्द वह इस आउशदी को हाथ में रखेंगे थोड़ा से खाने वाला चूना जो खैनी बनाते हैं थोड़ा से चूना रखेंगे और कसकस के रगड़ेंगे जब आपके अंगुठा अतेली गरम होने लगे तब ऐसे सुबह सुभा सुंगेंगे या पांसाथ दिन करिए आपका सरदर्द दूर और यह तीनों इलाज चादू के तरीके तुरांद यह किया वह हुआ इधर किया उधर हुआ इधर मारा उधर मारा ऐसी जबर्दफ चीज है मैं इसलिए जोस में हूँ कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारे बुजलों लोग हमारे शादू संथ हमारे जो ग्यानी लोगते कितनी अच्छी चीज जिसे हम साधार अचीज समझ कर फेट देते हैं उखार देते ह उनके अंदर कितनी ताकत है कितनी पावर है कितना चबर्तस चमतकारी उसके अंदर पावर है मैं यही काम कर रहा हूं कि उन चीजों को जानना पहचानना प्रैटल करना तब आप जैसे अच्छे हमारे जो भाई बहन हैं मता हैं पिता तुल बजर्ग हैं शाधू संत हैं सभी के चर्णों में इस विद्या को रखना और आपका अशिरवार प्राप्त करना मेरा उदेश है तो इस उपाय को करें लोगों को बताएं अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप हमारे कमेंट में अच्छा कमेंट जरूर करिएगा यह निवेदान है और वीडियो इसलिए थोड़ा लेट डालता हूं चुकि बार बार वीडियो डालना यह नहीं क जो पाउट आकर डाल दो वीडियो वही डालता हूं जो प्रैटकर कर लेता हूं अजमाल लेता हूं सत्य पाता वही डालता हूं इसलिए हो सकता दूसरे दिन तीस रहे दिन अमारी वीडियो पढ़ती है सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकान का जो आपसें वो क्लिक करें और अभी आज हमारे पास बहुत पोन आ रहे थे कि डिवोर्स का पती-पत्नी का लफड़ा ये सब लोचा बहुत चला उसके लिए हमारी इस वीडियो के डिस्क्रेक्शन बात में एक लिंक पड़ी है ज आप लोगों को लग जाए हिंच जाए भारत जाए शियरां